नमस्कार दोस्तो वे आप सभी मेरे दोस्तो का दोस्ता हर्श क्रिप्ट वार्श कहले पिछले दो जो विडियो अपने है तैम स्टोप के ऊपलोड किये तो कई हर डोस्तो की यह सवाल आ रहा contrac हर्ष भाई जैसे कि पायाटरों के मूबैल अप्लिकेशन पे हमें लगाता 24 hours के बाद फिर से वो mining बटन पे क्लिक करना पड़ता है तो यहाँ पे भी कुछ ऐसा same fund है क्या तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा यहाँ पे same fund है बट यहाँ पे concept थोड़ा सा आसानी हो जाएगी तो उसके साथ साथ बहुत सारे दोस्तों के यह भी सवाल आ रहे है कि हर्ष भाई यह पायाटरों के application से थोड़ा सा similar लग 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 रहा है तो हमें यह बताओ क्यूंकि हमें कोई भी आप सोशल मीडिया पर उनका इंटरनेट पर official ID नहीं मिल रहा है कि developers की information नहीं मिल रही है तो हमें ऐसा लग रहा है कि कहीं न कहीं यह fake हो सकता है तो आप बताओ इसके उपर आपका खुद का opinion रखो हमारे सामने तो हमको समझ में आ जाएगा जिसमें 7-8 point रहेंगे जिससे आप अपना खुद का अनुमान लगा सकते है कि यहाँ पर यह fake हो सकता है या real हो सकता है या तो scam हो सकता है क्या तो दोस्तों उसके साथ साथ आपसे कुछ मुझे important survey conduct करना है तो मुझे comment box में research करने में मुझे help हो जाएगी तो comment box में आपको आ यह application आपको वाकई में क्या लगता है fake लगता होगा तो एक ऐसा कोई भी ऐसा एक logical point उसके साथ mention कर देना अगर real लगता हो तो उसके साथ भी एक logical point mention कर देना तो आपके हर्च भाई को यह research करने में बहुत ज्यादा help हो जाएगी और आपका हर्च भाई आप अपलोड कर दे तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको LinkedIn पर लेके जाओंगा तो LinkedIn पर उनका एक ID शो करते था ओडिवलोपर का ठीक है LinkedIn ऐसा एक profile है जहाँ पर हम job सिपत कर जो रहते अपना profile बना सकते हैं और company जो रहती है बड़ी बड़ी ओ यहां से candidates को recruits करती है तो यह बहुत ब time stop हमने देख लिया don't stop time just mind stop your time everyone time is fair save your time starting today मतलब सेफ करना start कर दी है 48 यहाँ पर फॉलोवर से तो यहाँ पर उनको ठीक आपको यह लगता होगा किसी और ने बना दिया होगा बरावर यहाँ पर आपको संतुष्टी नहीं होई रहेगे satisfaction नहीं हो रहेगा तो मैं आपको यहा है ठीक है तो यहाँ पर उनके total 494 connection से यहाँ आपको निचे details में information मिल जाती है उसके साथ साथ यह जो message का feature आ रहा है तो अभी यह feature उन सिर्फ उन लोगों के लिए रहता है जो कि manager रहते बड़े-बड़े लोग रहते हैं जिनसे हम directly connect नहीं कर सकती जिनको हम directly नहीं message कर सकते तो LinkedIn ऐसा एक feature प्रोइड करता है जहाँ पे हमें paid version लेना पड़ता है अगर हम paid version लेते तो इनको हम message कर सकते है या तो इनसे contact कर सकते है देखिए यहाँ पे उनने details में बोला है with premium email you can send a message anyone even if you are not connected it's 2.6 into यहाँ पे कुछ तो information दे दिया है तो यहाँ पे सिर्फ professional तरीके से हम हमें बातचीत हम लोग इनसे कर सकते हैं तो आपको यह profile हो गई अभी ठीक है इनका नाम तो थोड़ा सा आज ही पर पड़ने में क्योंकि यह korea के member है ठीक है बट यह CEO है जहाँ पर आपको white paper में दीख जाएगा तो अभी time stop का application ओपन करूंगा time stop का application जैसे कि मैंने morning में भ application open करूंगा time stop का application open करने के बाद हमारे सामने इसका कुछ आ जाएगा तो यहाँ पर यह करूंगा तो update पर मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा update में क्या-क्या है निचे दिया improvement in improper time increasing and improvement in UI of sign up ठीक है यह update होते रहेगा उसके साथ-साथ मैं आपको एक और चीज़ बता जाता हुए आपर कि आपको अगर detect करना होगा तो आपको play store में एक option मिल जाएगा जहांसे play protect पे आप जा सकते हैं और आप detect कर सकते हैं चेक कर सकते हैं कि आपके phone में कोई fraud app तो नही निकाला है कल ही मैंने देखा इस feature को तो आपको भी बता जाता हो आप भी कर सकते तो यह scan हो रहा है अभी ठीक है scan हो जाएगा complete तो हमें पता चल जाएगा कि कोई हमारे phone में तो fraud app नहीं है ना तो play protect scan scan हो चुका है कोई भी यहापे no problems found कोई भी problem नहीं आया है हमें तो application यहापे update हो चुका है open कर दूँगा open करने के बाद कुछ ऐसा interface हमारे सामने आ जाएगा security purpose के लिए मैंने जो की count है मेरा जो की time stop का जितने भी मेरे time stop collect हुए तो मैंने security purpose के लिए hide करके रखे तो आप और safe कैसे हो सकते है मैं आपको बताना चाहूंगा तो यहाँ पे calendar के feature म और यहाँ पे एक stamp आ रहा है time stop click stamp get your score तो यह stamp को हमें कब क्लिक करना है पता है कि दोस्तों यहाँ पे एक time दिया गया है ठीक है यह time जो है the attendance standard time is UTC 0 UTC यह time इंडिया में हो जाता है सुबा के 5.30 a.m. को यह time रहता है ठीक है 5.30 a.m. के बाद आपको यह stamp मिल जाता है सुबा morning में इंडिया के time के इसाब से अगर आप दूसरी country से belong करते होंगे तो आपके country के इसाब से time search कीजे Google पे डाल दीजे UTC 0 और आपके country का नाम डाल दीजे तो आपका country का time आ जाएगा तो उस time के बाद जितना जल्दी हम यहाँ पे click करेंगे उतना जल्दी उतना जादा हमें यहाँ पे score मिलेगा तो यहाँ पे मैंने time stamp पे click कर दिया है तो दिखिए date यहाँ पे मेरा यहाँ पे कल भी मैने click किया था तो 13 पे यहाँ पे पिंक कलर का डॉट है और 14 पे अभी click क्लिक क्या तो 14 पे भी pink पिंक कलर का डॉट है अगर आप किसी दिन किक करना भूल जाते है तो यहाँ पर आपके जो score है वो decrease हो जाएगा यहाँ पर ग्रे कलर का जो symbol दिख रहा है न दोस्तों उपर यह minus point 3 हो जाएगा और यहाँ पर आपका color आजाएगा ग्रे 15 पर अगर आपका करना भूल गए तो ग्रे कलर आजाएगा तो आपका जो score है वो down हो जाएगा तो अचे वही मैं आपको बोल रहा हूँ आपसे share कर रहा हूँ जैसी कि reward आ जाता है तो इसके regarding भी मैं total information आपके सामने चारी कर दूंगा यह जो index दिया है वो details में आपको समझा दूंगा कोई दिक्कत नहीं तो दोस्तों यह हो गया complete ठीक है तो अभी यह मैंने आपको बता जी है तो access पूछता है बराबर कि हम आपके फोन का storage यूज कर सकते हैं क्या gallery यूज कर सकते हैं तो मैं आपको बता देता हूँ यह access को आपको temporarily deny कर देना है मतलब permission सब बंद कर देने कोई भी permission आपको grant नहीं करना है तो आपको app manager में जाना है आपके phone में आपको एक बार check कर ले प्रोफाइल है जो कि time stop को profile है वहाँ पे हम हमारा profile picture लगा सकते है जो कि time stop का अलग feature है पायने ट्रोक से तो देखिए दोस्तों यहाँ पर time stop मुझे मिल जाएगा कहा पर गया time stop यहाँ पर time stop मिल गया है तो time stop के उपर मैंने क्लिक कर दिया है permission से यहाँ पर option मुझे शो रहा अगर हम permission देते हैं तो तो दोस्तों आपके हाथ में अभी आप लोग decide करो और comment box में मुझे जरूर आपका review बता जो की information updates मुझे मिलते जाएंगे वैसे ही आपको देते जाओंगा और आपको और मुझे पूरी तरह से grow करने की कोशिश करूंगा तो दोस्तों चलिए मिलते ह हमारे next video में जो भी query रहेगा आपके comment box में मुझे comment डाल देना और सबसे important चीज application के बारे में feedback देना मत भूलना logical point के साथ तो चलिए मिलते दोस्तों next video में बहुत जल्दी बहुत सुन तब तक आप लोग आप सभी का और आपके family का पूरी तरह से खयाल रखना thanks for watching